स्टूडेंट्स, प्रीवियस लेक्चर में हमने Cestodes यानी Tapeworm को डिस्कस किया। आज हम देखेंगे some important tapeworm parasites of human. First जो है वो है Beef Tapeworm. Beef Tapeworm जिसका साइंटिफिक नेम है Taeniarchus Saginatus. जो Taeniarchus Saginatus है ये मेडिकली बहुत इंपॉर्टेंट Tapeworm है ह्यूमंस का। ये अडल्ट जो है इसका रहता कहाँ पर है, तो इसका अडल्ट जो है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में रहता है। इसकी जो लेंथ होती है वो 25 सेंटीमीटर होती है। इसके दो होस्ट हैं, मैन और कैटल। ह्यूमन जो है इसका फाइनल होस्ट यानी डेफिनेट होस्ट है, कैटल जो है इसका इंटरमीडिएट होस्ट है। जो एक प्रोग्लाइटिड्स है उससे अस्सी हज़ार एग जो हैं वो प्रोड्यूस होते हैं। इसकी बॉडी में बहुत सारे प्रोग्लाइटिड्स होते हैं। प्रोग्लाइटिड जो है एक प्रोग्लाइटिड से अस्सी हज़ार एग जो हैं वो प्रोड्यूस होते हैं। Stages of beef tapeworm. जो ह्यूमन है ये इसका फाइनल होस्ट है। सो ह्यूमन में क्या होती है, एग की फॉर्मेशन होती है। एग को ह्यूमन के फीसिस से इन्वायरमेंट में रिलीज़ कर दिया जाता है। जब एग को इन्वायरमेंट में रिलीज़ कर दिया जाता है तो एग की नेक्स्ट स्टेप आता है एग की हैचिंग। सो एग की हैचिंग होती है। एग हैच होता है और उससे सिलिएटेड लार्वा निकलता है, जिस लार्वा को हम कहते हैं आंकोस्फेयर। ये जो आंकोस्फेयर लार्वा है इसके पास सिक्स हुक्ड होते हैं। इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो सिक्स हुक लार्वा होता है। जैसे ये इसका स्कॉलेक्स रीजन होता है, इसकी बॉडी की बात करें तो ये इसका स्कॉलेक्स यानी हेड रीजन है। तो यहाँ पर ये जो है इसके सिक्स हुक प्रेजेंट होते हैं। अब एग की हैचिंग हो गई है और आंकोस्फेयर जो है वो रिलीज हो गया। अब कैटल जो है, जब मवेशी जो है ग्रासिंग करते हैं, चर रहे होते हैं, तो ये ह्यूमन ट्रेसेस से, ह्यूमन फीसेस के जो ट्रेसेस होते हैं वहाँ से आंकोस्फेयर को इंजेस्ट कर लेते हैं। जब ये इंजेस्ट करते हैं तो इनका जो स्टमक होता है, स्टमक के जो एंजाइम्स होते हैं वो इस लार्वा को इफ़ेक्ट नहीं करते। तो लार्वा जो है इनकी इंटेस्टाइन में दाखिल हो जाता है। जब लार्वा इंटेस्टाइन में दाखिल होता है तो वहाँ पर इंटेस्टाइन में ये बोर करता है यानी सुराख करता है, और उस सुराख करके ये इसके सर्कुलेटरी सिस्टम में दाखिल हो जाता है। कैटल्स के सर्कुलेटरी सिस्टम में दाखिल हो जाता है यानी ब्लड्स में। ब्लड में दाखिल होने के बाद ये टिश्यूज़ में पहुंच जाता है यानी स्केलेटल मसल्स में पहुंच जाता है। जब ये स्केलेटल मसल्स में पहुंचता है तो वहाँ जाके सिस्ट बना देता है। मसल्स में ये सिस्ट बना देता है। सिस्ट यानी सिस्टी कैरस। अब सिस्टम कहते हैं फ्लूइड फिल्ड सैक यानी फ्लूइड से बड़ी हुई एक थैली, जिसे फ्लूइड फिल्ड ब्लैडर भी कहा जाता है।
सो सिस्टिकैरस क्या है? सिस्टिकैरस सिस्ट है जो कि मसल्स में जाके बन जाता है। अब ह्यूमन जो है इसे कैसे इन्फेक्टेड होते हैं? तो ह्यूमन जब इम्प्रॉपरली रॉ या इम्प्रॉपरली कुक मीट खाते हैं तो ये ह्यूमन जो है इसको इंजेस्ट करते हैं, तो जो सिस्टिकैरस है ह्यूमन की बॉडी में एंटर हो जाता है। अब सिस्टिकैरस जो है ये इंटेस्टाइन में पहुंच जाता है और इंटेस्टाइन में पहुंच के अपने स्कॉलिक्स की मदद से, ये जो हेड इसका रीजन है स्कॉलिक्स यानी ये अपने स्कॉलिक्स की मदद से इंटेस्टाइन के साथ अटैच हो जाता है। वहाँ पर इसकी फर्टिलाइजेशन होती है और एग की फॉर्मेशन होती है। सो इस तरह ये साइकिल जो है वो चलता है। ये ह्यूमन होस्ट है, यहाँ से प्रोग्लाइटेड से एग रिलीज हुआ, एग को आगे से कैटल ने इंजेस्ट किया और कैटल की बॉडी में ऑन्कोस्फेयर लार्वा रिलीज हुआ। लार्वा ऑन्कोस्फेयर से आगे जो नेक्स्ट स्टेज आती है वो सिस्टिकैरस। सिस्टिकैरस जो है वो मसल्स में जाके ऑन्कोस्फेयर से मसल में जाके ये सिस्ट बन गया। और then human ने जब इम्प्रॉपरली या रॉ फूड को खाया, मीट को खाया, तो ये ह्यूमंस में ट्रांसफ़र हो गया और ह्यूमन में ट्रांसफ़र होके जो सिस्टिकैरस है ये ह्यूमन में ट्रांसफ़र हो गया। वहाँ जाके इसके इंटेस्टाइन में मिच्योर हुआ, मिच्योर होके तो इनमें फर्टिलाइजेशन हुई और फिर एग की फॉर्मेशन होना शुरू हो गई। अब नेक्स्ट है Pork Tapeworm, जिसे Taenia Solium भी कहा जाता है। ये जो है इंटरमीडिएट होस्ट इसका पिग है। ये सेम जो है वो Beef Tapeworm की तरह ही है, बस फ़र्क ये है कि इसका जो इंटरमीडिएट होस्ट है वो पिग है और उसमें कैटल था। इसका स्ट्रोबलाई जो है इसकी ये तकरीबन टेन मीटर लॉन्ग होता है। ये पूरी दुनिया में तकरीबन पाया जाता है, लेकिन ज़्यादा कॉमन उन कंट्रीज़ में है जहाँ पर सूर का यानी पॉर्क का गोश्त खाया जाता है। इसके लाइफ साइकिल की बात करें तो इसका लाइफ साइकिल जो है वो इनडायरेक्ट है, यानी लार्वा की फॉर्मेशन होती है। ये जो है इसमें इसका जो लाइफ साइकिल है इसमें क्या होता है, ह्यूमन से पॉर्क यानी ह्यूमन से पिग की तरफ और पिग से ह्यूमन में ट्रांसफॉर्मेशन होती है। ह्यूमन से एग, ह्यूमन जो है उसमें क्या होता है, उनके फीसिस एग को रिलीज़ किया जाता है और पिग जो है उस एग को इंजेस्ट करता है और वहाँ से इनके लार्वा की फॉर्मेशन होती है और लार्वा को फिर जो है ह्यूमन जो है पिग का गोश्त खाते हैं तो ह्यूमंस में क्या होता है, इन्फेक्शन हो जाता है। ये ह्यूमन से पिग और पिग से ह्यूमन, ये इन्फेक्शन, ये साइकिल जो है चलता रहता है। फर्स्ट इसकी बात करते हैं इनके डेफिनेट होस्ट की। डेफिनेट यानी फाइनल होस्ट। ह्यूमन जो है इसका डेफिनेट यानी फाइनल होस्ट है। तो ह्यूमन जो है कब इन्फेक्टेड होते हैं, तो जब ये अनकुक या पोरली कुक फूड जो है यानी गोश्त जो है वो पिग का खाते हैं तो ह्यूमन जो है इन्फेक्टेड होते हैं। इन्फेक्टेड मीट यानी उसमें सिस्टिकैरस जो है वो प्रेजेंट होता है। अब सिस्टिकैरस जो है इसके पास स्कॉलेक्स मौजूद होते हैं, स्कॉलेक्स यानी हेड रीजन। तो ये अपने स्कॉलेक्स की मदद से क्या करता है, इंटेस्टाइन में इंटेस्टाइन के साथ अटैच हो जाता है।
जब ये इंटेस्टाइन के साथ अटैच होता है तो वहाँ से ये न्यूट्रिशंस हासिल करता है, न्यूट्रिशंस को हासिल करता है और मिच्योर हो जाता है। जब ये मिच्योर हो जाता है तो इन नेक्स्ट स्टेज कहती है फर्टिलाइजेशन की। सो, ये क्या होते हैं, हर्माफ्रोडाइट होते हैं, यानी मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन एक ही बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। इनमें जो रिप्रोडक्शन होती है वो सेल्फ भी होती है और क्रॉस फर्टिलाइजेशन भी होती है। सेल्फ यानी सेल्फ और क्रॉस फर्टिलाइजेशन ये होती है, क्रॉस हम बोलते हैं कि दो मुख्तलिफ जो टैपवर्म्स हैं उनके दरमियान कॉपुलेशन होती है और सेल्फ में एक ही जो टैपवर्म है उसकी बॉडी में फर्टिलाइजेशन होती है गमेट्स के दरमियान। अब जो ग्रेविड प्रोग्लाटिड्स है यानी राइपेंड जो प्रोग्लाटिड्स होता है उसके पास तकरीबन पचास हज़ार जो हैं वो एम्ब्रियोनेटेड एग होते हैं। ये जो प्रोग्लाटिड्स है ये होस्ट की यानी ह्यूमंस की इंटेस्टाइन में ये रप्चर कर जाती है। जब ये रप्चर होती है तो एग इससे रिलीज़ हो जाते हैं और एग्स जो हैं जब हैच करते हैं तो उनसे ऑन्कोस्फेयर लार्वा जो है वो निकलता है। ऑन्कोस्फेयर को फीसिस के साथ उसकी बॉडी से रिलीज़ करवा दिया जाता है। बाज़ क्या क्या होता है कि ये जो प्रोग्लाटिड्स है ये रप्चर नहीं होती और प्रोग्लाटिड्स को होस्ट की बॉडी से रिलीज़ कर दिया जाता है। ये जो ऑन्कोस्फेयर है ये तकरीबन इन्वायरमेंट में दो मंथ तक ये जो लार्वा है ये ज़िंदा रहता है। नेक्स्ट है इंटरमीडिएट होस्ट। इनका जो इंटरमीडिएट होस्ट है वो पिग है। पिग जो है वो एम्ब्रियोनेटेड एग को क्या करता है, इंजेस्ट करता है। वो एग को इंजेस्ट करता है। जब एग को इंजेस्ट करता है तो उसकी हैचिंग होती है और उससे ऑन्कोस्फेयर लार्वा निकलता है। जब ये इंजेस्ट करता है तो ये इसके इंटेस्टाइन में चला जाता है। इंजेस्ट स्टोमिक से, स्टोमिक से इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन में हैचिंग होती है तो ऑन्कोस्फेयर लार्वा निकलता है। ऑन्कोस्फेयर लार्वा जब निकलता है तो ये क्या ऑन्कोस्फेयर लार्वा जो है इसके इंटेस्टाइन में बोरिंग करता है, सुराख करता है अपने स्कॉलिक्स की मदद से, अपने जो अटैचमेंट आर्गन की मदद से। जब ये सुराख करता है तो वहाँ से ये सर्कुलेटरी सिस्टम में दाखिल हो जाता है। जब ये सर्कुलेटरी सिस्टम में दाखिल होता है यानी इसके ब्लड में दाखिल हो जाता है तो वहाँ से ये मुख्तलिफ आर्गन्स में जाके सिस्ट बनाता है। मुख्तलिफ आर्गन यानी ब्रेन, लिवर या दूसरे टिश्यूज़ में जाके सिस्ट फॉर्मेशन करता है, यानी सिस्टी कैरस बनाता है। सो इस सिस्टी कैरस अगर ये ब्रेन में जाके बनाए तो ये बहुत ज़्यादा जो है वो ख़तरनाक होता है। जब ब्रेन में अगर जाके ये सिस्ट बना दे यानी सिस्टी कैरस की फॉर्मेशन ब्रेन में हो तो ये ये ख़तरनाक होती है। <clears throat> सो ये इसका लाइफ साइकिल है। अब नेक्स्ट बात करते हैं broad fish tapeworm. Broad fish tapeworm जिसका साइंटिफिक नाम है Diphyllobothrium latum. Diphyllobothrium latum जो है ये कॉमन है नॉर्थ अमेरिका में और यूनाइटेड स्टेट में। ये लार्जेस्ट पैरासाइट्स है ह्यूमंस का, जो that's a very important point of view कि ये जो है लार्जेस्ट पैरासाइट्स है ह्यूमंस का, जिसकी लेंथ जो है वो तकरीबन टेन मीटर होती है। इसकी मार्फोलॉजी की बात करें तो इसकी बॉडी जो है बाकी टैपवर्म्स की तरह तीन रीजन्स में डिवाइडेड होती है, यानी स्कॉलेक्स, नेक और स्ट्रोबलाई। स्ट्रोबलाई जहाँ पर बहुत सारे प्रोग्लाइटिड्स हैं वो जो प्रेजेंट होते हैं। अब ईच जो साइड होती है स्कॉलेक्स की, वहाँ पर दो ग्रूव्स प्रेजेंट होती हैं जिसे हम बोथ्रम कहते हैं। ये इसका हेड रीजन है जिसे स्कॉलेक्स कहते हैं, और ये दोनों जो हैं दो ग्रूव्स प्रेजेंट हैं जिन्हें बोथ्रम कहा जाता है। दोनों साइड्स पे ग्रूव्स हैं। बोथ्रम का मतलब होता है सिल्ट, सो सॉरी पिट। बोथ्रम का मतलब होता है पिट। सो ये दो पिट्स हैं यानी दो ग्रूव्स हैं जो दोनों साइड्स पर प्रेजेंट हैं। इनका काम होता है अटैचमेंट में हेल्प करना। सो इनकी मदद से ये होस्ट की इंटेस्टाइन के साथ अटैच्ड हो जाता है। इनके लाइफ साइकिल की बात करें तो जो बहुत प्रोग्लाइटिड्स हैं उनसे एग जो है वो रिलीज़ होते हैं। कैसे रिलीज़ होते हैं? उनकी यूट्राइन पोर से। प्रीवियस लेक्चर में हमने देखा था कि डेवलपमेंट में दो डेवलपमेंट में दो प्रोसेस होते हैं। एक ये होता है कि प्रोग्लाइटिड्स को बॉडी से कट कर दिया जाता है और प्रोग्लाइटिड्स जो है वो फिशेस से रिमूव हो जाता है। बाज़ क्या होता है, प्रोग्लाइटिड जो है Tapeworm की बॉडी से कट नहीं होता, बल्कि एग जो है वो प्रोग्लाइटिड से उसकी यूट्राइन वाल से रिलीज़ कर दिए जाते हैं। सो प्रोग्लाइटिड जो है वो Tapeworm के साथ अटैच ही रहता है। सो इसमें क्या होता है, यूट्राइन जो पोर है वहाँ से एग को रिलीज़ किया जाता है। जब वहाँ से पोर को रिलीज़ कर दिया जाता है तो एग जो है फ्रेश वाटर में डिपॉजिट हो जाता है। फर्स्ट स्टेज आती है कोर्सीडिया। जब एग जो है फ्रेश वाटर में डिपॉजिट हो जाता है तो then stage आती है हैचिंग की। सो एग हैच करता है और उससे सिलिएटेड लार्वा निकलता है और उस लार्वा को कहते हैं कोर्सीडिया। अब ये जो सिलिएटेड लार्वा है इसको कापेपोड जो है वो इंजेस्ट कर लेते हैं। कापेपोड यानी क्रस्टेशियन। एग जो है वो वाटर में है, फ्रेश वाटर में, इसको इंजेस्ट कर लिया क्रस्टेशियन यानी कापेपोड्स ने। अब जो है कापेपोड्स में क्या होता है कि ये जो कर्सीडिया है, ये कर्सीडिया जब इसकी बॉडी में दाखिल हो जाता है तो कर्सीडिया अपने सिलिएटेड शेल को, सिलिएटेड कोट को उतार देता है और कन्वर्ट हो जाता है प्रो कर्साइट में। ये अपने शेल जो सिलिएटेड इसका कोट है उसको उतारेगा और प्रो कर्साइड में कन्वर्ट हो जाएगा, प्रो कर्साइड लार्वा में।
अब फ़िश जो है वो कापेपोड्स को खाती है। जब फ़िश कापेपोड को खाएगी तो ये जो प्रोकरसाइड लार्वा है वो फ़िश की बॉडी में एंटर हो जाएगा। अब ये प्रोकरसाइड लार्वा जो है ये फ़िश के मसल्स में बरो करेगा और वहाँ कन्वर्ट हो जाएगा प्लीरोकरसाइड लार्वा में। सो ह्यूमन जो है ये कैसे से इन्फेक्टेड होते हैं? तो ह्यूमन जब अनप्रॉपरली कुक जो है वो फ़िश का मीट खाएंगे तो ये जो प्लीरोकरसाइड है वो ह्यूमंस में चला जाएगा, जहाँ पर जाके ये इंटेस्टाइन में पहुंच जाएगा, ह्यूमंस के इंटेस्टाइन में पहुंचेगा, वहाँ जाके ये मेच्योर होगा, मेच्योर होके ये इसमें फर्टिलाइजेशन होगी और एग की फॉर्मेशन होगी और सेम इस तरह फिर एग को रिलीज़ कर दिया जाएगा। सिंपली हम इनके लाइफ साइकिल की बात करें तो ये एग से हैचिंग होती है कोरासाइड कोर्सीडिया की। कोर्सीडिया जो है ये इसका सिलिएटेड लार्वा है और इसको क्रस्टेशियंस खाते हैं। जब क्रस्टेशियन कोर्सीडिया को खाते हैं तो कोर्सीडिया जो है क्रस्टेशियंस की बॉडी में कन्वर्ट हो जाता है प्रोकरसाइड में, प्रोकरसाइड लार्वा। अब ये जो जब प्रोकरसाइड लार्वा में कन्वर्ट हो जाता है देन जो है फ़िश जो है वो कॉपेपोड्स को खा लेती है। जब फ़िश खाती है तो प्रोकरसाइड लार्वा जो है फ़िश की बॉडी में चला जाता है और वहाँ जाके ये कन्वर्ट हो जाता है प्लीरोकरसाइड लार्वा के अंदर। और जब ह्यूमन जो है वो फ़िश को खाते हैं, जब फ़िश को खाते हैं तो ये प्लीरोकरसाइड जो है वो ह्यूमंस में कन्वर्ट हो जाता है।